वेल, तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें एक डार्क सोल मास्टर को दिखाया जाता है जो कि मैंगडू से मिलने के लिए आया था, जहां पर हमें डार्क सोल मास्टर को दिखाया जाता है जो कि मैंगडू से कहता है कि मैंगडू मुझे तुम्हारे बातों पर यकीन है, पर Shrek Academy पर अटैक करना काफी ज्यादा मुश्किल है क्योंकि वहां पर काफी ज्यादा पावरफुल बंदे मौजूद है। साथ ही वहां पर पोसाइडन पवेलियन में काफी सारे बंदे मौजूद है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल है। साथ ही वहाँ पर ड्रैगन मास्टर मूला भी मौजूद है और हम उन सभी के पावर को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हैं। मैंगडू से कहता है कि तुमने बिल्कुल सही कहा, हम Shrek Academy के पावर को हल्के में नहीं ले सकते हैं। सच में Shrek Academy काफी ज्यादा पावरफुल है, पर तुम्हें टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। मैंने वहाँ पर तुम्हारे लिए एक रास्ता को बना दिया है जिसकी वजह से तुम काफी आसानी के साथ में Shrek Academy पर अटैक कर पाओगे। और ये सीन यहीं पे कट हो जाता है। तो नेक्स्ट सीन में हमें Shrek Academy के पोसाइडन पवेलियन का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हमें उन चारों को दिखाया जाता है और वो सभी जियाओ टियाओ के पास में होते हैं और वो सभी उसको देख रहे होते हैं, जहां पर हमें मास्टर मूला को दिखाया जाता है जो कि उन सभी से कहते हैं कि बच्चों क्या तुम्हें पता है कि आखिर मैंने मैंगडू को यहाँ पर क्यों आने दिया। जहाँ पर हमें उन सभी बंदों को दिखाया जाता है जो कि कहते हैं कि आपने उसको यहाँ पर इसलिए आने दिया ताकि आप उसको अपने पावर को दिखा सको और उसको डरा सको। मास्टर उन सभी से कहते हैं कि तुम सभी ने बिल्कुल सही कहा, पर मैं यहाँ पर ज्यादा दिनों तक जिंदा नहीं रहने वाला हूँ। साथ ही साथ वो सारे बंदे मिलकर हम सभी पर अटैक करने का प्लान बना रहे हैं जिसके लिए हमें तैयारी करना होगा। और वो कहते हैं कि तुम्हें बहुत ही जल्दी अपने लिए रिंग्स को खोजना होगा और अपने पावर को बढ़ाना होगा। और इसके बाद वो कहते हैं कि ठीक है, अभी के टाइम में युवा और जियाओ जियाओ को सोल रिंग की जरूरत है, तो तुम्हें स्टार फॉरेस्ट के अंदर जाना होगा और जाकर अपने लिए रिंग को खोजना होगा। जो सुनकर वो सभी मान जाते हैं। तो नेक्स्ट सीन में हमें स्टार डाउ फॉरेस्ट का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हमें एक बहुत ही पावरफुल मॉन्स्टर को दिखाया जाता है, जिसको देखकर वहां पर मौजूद बिस्ट काफी ज्यादा डर रहे थे और वो सभी डर कर भाग रहे थे। और हमें पता चलता है कि यह जो बीस्ट है वो युवा है और युवा ने अपने इल्यूजनरी पावर का यूज करके एक बीस्ट को बनाया था जिसे डरकर सारे मॉन्स्टर वहां से भाग रहे थे। युवा अपने साथियों को बताता है कि हम ऐसा करके यहाँ पर मौजूद बाकी बिस्टों को मारे बिना आगे बढ़ सकते हैं और हम ऐसे बाकी बिस्टों को क्यों मारे जिससे हमें कोई काम ही नहीं है। युवा कहता है कि जब तक यहाँ पर कोई तीन हजार साल से पुराना बिस्ट नहीं आ जाता है तब तक हमें डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। तभी उन सभी को वहाँ पर काफी ज्यादा पावर महसूस होती है, जिसके बाद वो सभी जाकर एक चट्टान के पीछे छिप जाते हैं और देखना स्टार्ट कर देते हैं कि आखिर यहाँ पर कौन सा बीस्ट है। तभी हमें वहाँ पर एक बहुत ही बड़े भालू को दिखाया जाता है जो कि आते के साथ ही एक मॉन्स्टर को मारकर खाने लगता है, जो देखकर वो सभी काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे। और इसके बाद वो कहते हैं कि यह जो बीस्ट है वो तो तीन हजार साल पुराना बीस्ट है जो कि काफी ज्यादा पावरफुल है। और बताते हैं कि यह जो बीस्ट है वो टॉप टेन के अंदर आता है। भले ही ये तीन साल पुराना बीस्ट है पर इसके पास में काफी ज्यादा पावर है और इसकी जो सोल बोन होती है साथ ही साथ इसकी जो सोल होती है वो काफी ज्यादा पावरफुल होती है। यह बताता है कि इस मॉन्स्टर की खासियत जो है वो उसके क्लो में है और बताता है कि यह अपने क्लो का यूज करके एक ड्रैगन को भी मार सकता है।
जो सुनकर वो सभी काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे। युवा उन सभी को बताता है कि ये जो मॉन्स्टर है उसको गोल्डन हैंड बियर के नाम से भी जाना जाता है। जियाओ जियाओ काफी ज्यादा परेशान हो जाती है और इसके बाद वो कहती है कि क्या ये मॉन्स्टर हमको सुनकर हमारे बारे में पता लगा सकता है, और कहती है कि अगर ऐसा हो गया तो हमारे लिए काफी ज्यादा खतरा हो जाएगा। तभी उस भालू को इन सभी के बारे में पता चल जाती है, जिसकी वजह से वो काफी ज्यादा गुस्सा हो चुका था। तभी युवा को कुछ महसूस होता है और वो अपने सारे साथियों को रेडी हो जाने को बोलता है, जिसके बाद वो सभी वहाँ से जंप लगा देते हैं और हमें पता चलता है कि गोल्डन बियर ने उन पर अटैक कर दिया था, पर उन सभी ने उसके अटैक को डॉज कर लिया था। वहीं हमें उस मॉन्स्टर को दिखाया जाता है जो कि उनके सामने आकर खड़ा हो जाता है और वो काफी तेजी के साथ में चिल्लाना स्टार्ट कर देता है। अब इसकी वजह से वो सभी काफी ज्यादा परेशान हो चुके थे, जहां पर हमें युवा को दिखाया जाता है जो कि अपने सोल मार्शल को एक्टिवेट कर लेता है और उसके सारे अटैक से बचना स्टार्ट कर देता है। साथ ही वो अपने नाइफ का यूज करके उसके पेट को भी फाड़ देता है। पर हमें दिखाया जाता है कि वो अपने जख्म को हील कर लेता है, पर वो इसकी वजह से काफी ज्यादा गुस्सा हो चुका था। तभी वोंगडोंग उस पर अटैक कर देती है, पर वो उसके अटैक से बच जाता है। तभी हमें जियाओ जिया को दिखाया जाता है जो कि अपने कोल्ड ड्रोन का यूज करके उस पर अटैक कर देती है, जिसकी वजह से उसको काफी ज्यादा प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाती है, पर वो अपने पावर को रिलीज करता है और वो उन सभी के अटैक को डिस्ट्रॉय कर देता है। तभी युवा वहां पर अपने स्कॉर्पियन बीस्ट के पावर को एक्टिवेट कर लेता है और वो उसको जमा देता है। इसके बाद वो सोल बोन के पावर का यूज करता है और हमें पता चलता है कि वो वहां पर एक बहुत ही पावरफुल टेक्निक का यूज करने वाला था। वहीं हमें युवा को दिखाया जाता है जो कि अपने बर्फ को ब्लास्ट कर देता है, जिसकी वजह से वहां पर काफी ज्यादा पावर रिलीज होती है, जिसकी वजह से पूरा फॉरेस्ट काफी ज्यादा हिल चुका था। और साथ ही साथ हमें दिखाया जाता है कि चारों तरफ आइस फैल चुकी थी। नेक्स्ट सीन में हमें उन तीनों को दिखाया जाता है जो कि युवा के पावर को देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुके थे और वो इस बात से काफी ज्यादा हैरान थे क्योंकि युवा ने अपने पावर का यूज करके उस मॉन्स्टर के हाथ को काट दिया था। युवा उस मॉन्स्टर के पावर को देखकर काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि ये मेरे इतने ज्यादा पावरफुल अटैक से काफी आसानी से बच गया, सच में ये मॉन्स्टर काफी ज्यादा पावरफुल है। तभी वो मॉन्स्टर दोबारा से खड़ा हो जाता है, पर तभी वहां पर टीचर झऊ आ जाती है जो कि अपने पावर का यूज करके उस मॉन्स्टर को बाइंड कर देती है, जिसकी वजह से वो मॉन्स्टर हिल नहीं पाता और वहीं पर गिर जाता है। जहां पर हमें टीचर झऊ को दिखाया जाता है जो कि अभी के टाइम में काफी ज्यादा गुस्सा थी और वो युवा से कहती है कि युवा आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इतने ज्यादा पावरफुल अटैक का यूज करने की। और वो कहती है कि अगर तुम्हारा ये अटैक फेल हो जाता तो क्या तुम्हें पता है कि इसकी वजह से तुम सभी को कितना ज्यादा नुकसान होता। जियाओ जियाओ कहती है कि आपको कैप्टन को डांटने की कोई भी जरूरत नहीं है और वो बताती है कि इसने मुझे बचाने के लिए इस टेक्निक का यूज किया था। जहाँ पर हमें टीचर को दिखाया जाता है जो कि कहती है कि ठीक है मैं अब की बार तुमको माफ करती हूँ। नेक्स्ट सीन में हमें टीचर को दिखाया जाता है जो कि कहती है कि आखिर तुम सभी में से कौन इसके रिंग को प्राप्त करेगा। जहाँ पर हमें युवा को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि जियाओ जियाओ हमें से काफी ज्यादा कमजोर है और ये जो बीस्ट है उसके पास में अटैक की भी पावर है, साथ ही साथ इसके पास में डिफेंस की भी पावर है।
तो अगर जियाओ जियाओ इसके सोल बोन को कल्टीवेट कर लेती है तो इसकी वजह से उसकी पावर काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। तो मैं चाहता हूं कि जियाओ जियाओ इसके सोल बोन साथ ही साथ सोल रिंग को भी कल्टीवेट करे। पर हमें जियाओ जियाओ को दिखाया जाता है जो कि मना कर देती है और वो कहती है कि मेरी पावर इतनी ज्यादा नहीं है कि मैं इसके सोल बोन को कल्टीवेट कर सकूँ। और वो कहती है कि मैं इसके सोल रिंग को कल्टीवेट कर लेती हूँ। और वो युहाओ से कहती है कि तुमको इसके पंजे को कल्टीवेट कर लेना चाहिए। वो उसके बात को मान जाता है, जिसके बाद वो दोनों अपने काम को करना स्टार्ट कर देते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें डार्क सोल मास्टर को दिखाया जाता है जो कि Shrek Academy के बाहर आ चुका था और वो अपने साथियों से कहता है कि तुम सभी को जो भी काम मिला है तुम सभी को वही करना होगा, तुम सभी किसी भी लफड़े में मत पड़ना। वो सभी कहते हैं कि ठीक है, मैं आपके बातों पर ध्यान रखूंगा। जिसके बाद वो सभी वहां से निकल जाते हैं और वो सभी Shrek Academy के अंदर जा रहे थे। नेक्स्ट सीन में हमें मेंगडू को दिखाया जाता है जो कि काफी ज्यादा खुश था और हमें उसके हाथ में एक छोटे से कीड़े को दिखाया जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें जियाओटियाओ के कमरे का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर हमें उस छोटे से कीड़े को दिखाया जाता है। और जब मेंगडू यहाँ पर आया था तो उसने इस कीड़े को यहीं पर छोड़ दिया था, जहाँ पर हमें उस कीड़ों को दिखाया जाता है जो कि आगे बढ़ता है और वो जाकर जियाओटियाओ के कान में समा जाता है। जिसके बाद जियाओटियाओ अपने आंख को खोल लेती है और यह सीन यहीं पे कट हो जाता है। वेल तो नेक्स्ट सीन में हमें स्टार्ट ऑफ फॉरेस्ट का सीन दिखाया जाता है जहां पर हमें उन दोनों बंदों को दिखाया जाता है जो कि अपने अपने काम को कर रहे थे। जहां पर हमें युवा को दिखाया जाता है जिसको उस क्लो को रिफाइन करने में काफी ज्यादा दिक्कत हो रहा था। वहीं हमें उस क्लो को दिखाया जाता है जो कि युवा पर बार बार अटैक कर रहा था, जिसकी वजह से युवा की हालत काफी ज्यादा खराब होने लगती है। युवा इसकी वजह से काफी ज्यादा हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि यह जो भी क्लो है इसकी पावर काफी ज्यादा है और मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी जो बॉडी है वो पिघल जाएगी। और इसके बाद वो वहां पर अपने स्कॉर्पियन बीस्ट के पावर को एक्टिवेट कर लेता है और वो उसके पावर को सप्रेस करना स्टार्ट कर देता है। इसके बाद हमें थोड़ी देर बाद का सीन दिखाया जाता है जहां पर हमें युवा को दिखाया जाता है जिसने उस पंजे को कल्टीवेट कर लिया था। वेल तो नेक्स्ट सीन में हमें जिया जिया को दिखाया जाता है और उसने भी अपने सोल्डिंग को कल्टीवेट कर लिया था। उन दोनों ने अपने काम को कर लिया था। जिसके बाद हम जिया जिया को देखते हैं जो कि कहती है कि हमें आगे चलना चाहिए और हमें जाकर युवाओं के लिए किसी रिंग को खोजना चाहिए। जिसके बाद वो सभी वहां से निकल जाते हैं। तो नेक्स्ट सीन में हमें Shrek Academy का सीन दिखाया जाता है जहां पर हमें दिखाया जाता है कि वो सभी सोल मास्टर वहां पर आ चुके थे और आते के साथ ही उन सभी पर अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। तभी वहां पर अनाउंस होना स्टार्ट हो जाती है और बताया जाता है कि यहाँ पर दुश्मनों ने अटैक कर दिया है और अनाउंस होता है कि जो भी टीचर है उन सभी को आकर सारे स्टूडेंट को बचाना होगा। वहीं हमें ब्लैक सोल को दिखाया जाता है जो कि अपने पावर का यूज करके वहां पर जितने भी बंदे होते हैं उन सभी को आउट ऑफ कंट्रोल कर देते हैं, जिसकी वजह से उन सभी की हालत काफी ज्यादा खराब होना स्टार्ट हो जाती है। तभी हमें दो मास्टर को दिखाया जाता है जो कि आगे बढ़ते हैं और वो अपने पावर का यूज करके ब्लैक सोल को रोकने की कोशिश करते हैं पर वो नहीं रोक पाते और वो काफी तेजी के साथ में वहां पर मौजूद बंदों पर अटैक करना स्टार्ट कर देती है, जिसकी वजह से वहां पर काफी सारे बंदों की हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी। नेक्स्ट सीन में हमें एक मास्टर को दिखाया जाता है जो कि जियाओटियाओ को चेक करने के लिए आता है तो उसको पता चलता है कि जो जियाओटियाओ है वो होश में आ चुकी है। वो मास्टर उसको रोकने की कोशिश करता है पर वो अपने आँख का यूज करके उस पर अटैक कर देती है, जिसकी वजह से मास्टर उसको रोक नहीं पाता, जिसके बाद जियाओटिया वहां से निकल जाती है। नेक्स्ट सीन में हमें स्टार ऑफ फॉरेस्ट का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हमें उन तीनों को दिखाया जाता है जो कि आगे बढ़े होते हैं और वो युवा के लिए एक बीस्ट को खोज रहे थे। तभी उनको वहां पर फाइट करने की आवाज आती है, जिसके बाद वो सभी वहां पर जाकर देखते हैं तो वो देखते हैं कि वहां पर कुछ बंदे मौजूद थे जो कि काफी सारे मंकी के साथ में फाइट कर रहे थे। अब इन सभी मंकी को देखकर वो सभी काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और इसके बाद वो कहते हैं कि ये जो मंकी है वो रेड फायर मंकी है और ये काफी ज्यादा गुस्सैल होते हैं और वो अपने एनिमी को कभी भी जिंदा नहीं छोड़ते हैं। और वो सभी काफी हैरान हो चुके थे और वो कहते हैं कि आखिर ये सारे बंदे इनके झुंड से कैसे टकरा गए, क्योंकि ये सभी काफी ज्यादा पावरफुल है और हो सकता है कि ये सारे मिलकर इन सभी बंदों की हालत काफी ज्यादा खराब कर दे। पढ़े में उन सारे बंदों को दिखाया जाता है जो कि अपने कोऑर्डिनेशन का यूज करके उन सारे मंकी को मार रहे होते हैं। तभी हमें एक बंदर को दिखाया जाता है जो कि काफी तेजी के साथ में आगे बढ़ता है और वो एक लड़की पर अटैक करने वाला था। आइस गर्ल अपने पावर का यूज करके उसके अटैक को रोकने की कोशिश करती है पर वो टाइम पर उसके अटैक को नहीं रोक पाती और वो मंकी उस पर अटैक करने वाला था। पर तभी वहां पर कोल्ड्रोन आता है और वो उस मंकी को दूर फेंक देता है, जिसके बाद आर्चर अपने पावर का यूज करके उसको मार देता है। अब उसके मरते ही वहां पर जितने भी मंकी होते हैं वो सभी डर कर भाग जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें जियाओटिया को दिखाया जाता है जो कि वहां पर आ चुकी थी, जहां पर हमें उस लड़की को दिखाया जाता है जो कि जियाओटिया से पूछती है कि क्या तुम हो जिसने हमें बचाया है। जियाओटिया उसको बताती है कि हाँ हमने तुमको बचाया है। वो आगे बढ़ती है और उसको thanks बोलती है और उसको अपने टीम से मिलवाती है और उसके नाम के बारे में बताती है। तो गाइस आप सभी इसके नाम के बारे में जानकर क्या करोगे, वैसे भी ये आगे काम नहीं आने वाले हैं। वहीं हमें उस लड़की को दिखाया जाता है जो कि जियाओ जियाओ को thanks बोलती है। जियाओ जियाओ उससे कहती है कि आपको टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है और इसके बाद वो अपने साथियों से उन सभी को मिलवाती है, जहाँ पर हमें युवा को दिखाया जाता है जो कि उस लड़की को देखकर काफी हैरान हो चुका था और इसके बाद वो कहता है कि यहाँ पर काफी ज्यादा पावरफुल बंदे मौजूद है पर वो सारे बंदे मिलकर इस लड़की को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो हो सकता है कि ये लड़की बहुत ही हाई बैकग्राउंड से बिलोंग करती होगी। वो सारे बंदे इन तीनों को देखकर काफी हैरान हो चुके थे और वो कहते हैं कि आखिर तुम तीनों यहाँ पर क्या कर रहे हो, क्या तुम तीनों यहाँ पर अकेले किसी मॉन्स्टर को मारने के लिए आए हो? वो तीनों बताते हैं कि हाँ हम यहाँ पर सोल बोन के लिए आए हैं, साथ ही साथ सोल लिंक के लिए भी आए हैं। वो चारों कहते हैं कि ठीक है, तुम सभी ने हमारी मदद की है तो तुम सभी हमारे साथ में आ सकते हो, जिस पर वो तीनों मान जाते हैं। तभी उन सभी को वहाँ पर काफी ज्यादा पावर महसूस होती है और उनको पता चलता है कि यहाँ पर दो पावरफुल मॉन्स्टर आपस में फाइट कर रहे हैं, जिसके बाद वो सभी उस साइड जाकर उसको चेक करने का डिसाइड करते हैं। तो नेक्स्ट सीन में हमें टीचर झोउ को दिखाया जाता है जो कि वापस आ चुकी थी।
और वो Shrek Academy की हालत को देखकर काफी हैरान हो चुकी थी और वो कहती है कि आखिर ये कैसे हुआ। मास्टर इसके बारे में उसको बता देते हैं। अगले सीन में हमें एक मास्टर को दिखाया जाता है जो कि ड्रैगन मास्टर मूलान के पास में आते हैं और बताते हैं कि यहाँ पर कुछ बंदों ने अटैक किया था। मास्टर मूला बताते हैं कि मुझे इसके बारे में पता है। तो नेक्स्ट सीन में हमें उन सारे बंदों को दिखाया जाता है जो कि उन दोनों मॉन्स्टर के तरफ आगे बढ़ रहे थे। तो अभी हमें युवा के बिस्ट को दिखाया जाता है जो कि युवा से कहता है कि तुम्हें अकेले जाकर उन दोनों मॉन्स्टर को चेक करना चाहिए, जो सुनकर वो काफी परेशान हो चुका था और वो उससे कहता है कि कीड़े, क्या तुमको लगता है कि मेरे पास में इतनी ज्यादा पावर है कि मैं दस हजार साल पुराने मॉन्स्टर के साथ में जाकर फाइट कर सकूं, और अगर उन्होंने मुझे वहां पर देख लिया तो वो मुझे मार देंगे। वो कीड़ा कहता है कि तुम्हें टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है, क्या तुम भूल गए कि तुम्हारे पास में बीमिंग मौजूद है और तुम बीमिंग के पावर का यूज करके उन सभी को डरा सकते हो। जहाँ पर हमें युवा को दिखाया जाता है जो कि उसके बात को मान जाता है और वो अपने साथियों से कहता है कि तुम सभी इनके साथ में आगे बढ़ो, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि आसपास में कोई मॉन्स्टर मौजूद है जो कि मेरे लायक है, तो मैं उसको देख कर आता हूँ, जिस पर वो मान जाते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। तो नेक्स्ट सीन में हमें युवा को दिखाया जाता है जो कि एक जगह पर आ चुका था। तो वो देखता है कि वहां पर काफी सारे मॉन्स्टर काफी तेजी के साथ में भाग रहे थे। तो अभी उसको वहां पर एक बहुत ही बड़ा मॉन्स्टर दिखाई देता है जो कि साइक्लोप्स होता है और वो युवा पर अटैक करने वाला था, पर तभी युवा वहां पर अपने पावर का यूज करता है और वो वहां पर बीमिंग के पावर को एक्टिवेट कर लेता है, जो देखकर वो साइक्लोप काफी ज्यादा डर चुका था और वो डर के मारे वहां से अपने रास्ते को बदलकर भाग जाता है। युवा कीड़े से कहता है कि कीड़े, क्या तुम्हें लगता है कि ये जो मॉन्स्टर है वो मेरे लिए सूटेबल है? कीड़ा उसे कहता है कि नहीं, ये मॉन्स्टर तुम्हारे लिए सूटेबल नहीं है, बल्कि पीछे से जो मॉन्स्टर आ रहा है जिसकी वजह से ये मॉन्स्टर भी काफी ज्यादा डर चुका था, वो मॉन्स्टर तुम्हारे लिए सूटेबल है। तभी युवा को महसूस होता है कि वो मॉन्स्टर काफी ज्यादा करीब आ चुका है, जिसके बाद वो छुप जाता है और छुपकर देखना स्टार्ट कर देता है और हमें वहां पर एक बहुत ही बड़े मॉन्स्टर के परछाई को दिखाया जाता है। युवा कहता है कि क्या ये वही मॉन्स्टर है, और इसी के साथ में ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो गाइस मैं जानता हूँ कि मैं काफी समय से वीडियो को अपलोड नहीं कर रहा था। तो गाइस इधर काफी ज्यादा आंधी तूफान चल रही है, साथ ही यहाँ पर काफी ज्यादा बारिश भी हो रही है, जिसकी वजह से इधर नेट का प्रॉब्लम, साथ ही साथ लाइट का भी प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से मेरा मोबाइल भी चार्ज नहीं है, साथ ही नेट भी काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से मैं आप सभी के लिए वीडियो नहीं ला पा रहा था। पर अब सारी चीजें ठीक है, तो आप सभी को वीडियो टाइम पर मिलता रहेगा। तो आप सभी को अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, साथ ही साथ मुझे सपोर्ट करने के लिए वीडियो को भी लाइक कर सकते हो और मेरे मोटिवेशन को बढ़ाने के लिए आप सभी कमेंट कर सकते हो। और साथ ही मैंने अपने चैनल पर एनिमे को भी एक्सप्लेन किया है, तो वो एनिमे आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, साथ ही मैंने उसके लिंक को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, तो आप सभी वहां से जाकर उसको सपोर्ट कर सकते हो। और अगर आप सभी सपोर्ट करते हो तो मैं वैसे वीडियो को हमेशा आपके लिए लाता रहूंगा। तो चलिए मिलते हैं किसी एक्सप्लेनेशन के साथ में।